नमस्कार दोस्तों सबसे पहले तो करवा चौथ की आपको हार्दिक शुबकामनाई प्यारे दोस्तों करवा चौथ का वरत सुभे सूरे उदे से शुरू होता है और शाम को चांद निकलने तक रखा जाता है चंदर्मा को अर्ग देने के बाद पती के हाथो पानी पी कर ही महिलाएं ये वरत खोलती हैं कार्थिक मास के क्रिशन पक्ष की चतुर्थी तिथी 31 अक्तूबर 2023 को रात 9 बज कर 30 मिनट पर शुरू होगी चतुर्थी तिथी की समापती 1 नवंबर 2023 को रात 9 बज कर 19 मिनट पर होगी करवा चौथ वरत उद्य तिथी से मान्य होता है इसलिए इस साल करवा चौथ 1 नवंबर 2023 वुद्धवार को रखा जाएगा करवा चौथ के दिन इस्तरिया शाम को चौथ माता, करवा माता और गनपती की पूझा करती है और चंद्र उदे के बाद चंद्रदेव को अर्ग दिया जाता है सुहागिनों का सबसे खास परव करवा चौथ हर साल कार्तिक मास के क्रिशन पक्ष की चतुर्थी तिथी के दिन मनाया जाता है विवाहित महिलाओं को करवा चौथ के वृत का बड़ी ही बेसबरी से इंतजार रहता है करवा चौथ के दिन इस्तरियां पती की लंबी आयू और सुखी वेवाहिक जीवन के लिए निर्जला वृत रखती है दोस्तो करवा चौथ से संभंधित बागी सारी जानकारी जानने से पहले हम आपको उस बारे में बता दें जो हमारी वीडियो का विश्य है तो दोस्तो करवा चौथ को जब महिला रात को चांद देखने के बाद अपने वरत का पारन करती है तो पती को अपनी पतनी को अपने हाथों से जल पिलाना चाहिए और खाना खिलाना चाहिए जिससे की वरती महिला को वरत का पौन फल प्राप्त हो सके ऐसा करने से आप दोनों के रिष्टे को मजबूती मिलेगी और आप दोनों के रिष्टे को माता पारवती का भोलेनात का आशिरवाद प्रदान होता है तो करवा चौथ की रात को ये एक काम जरूर करें ताकि आप का वरत सफल हो जाए आईए अब करवा चौत के बारे में विस्तार से जानते हैं जैसा कि हम सब जानते हैं कि करवा चौत वरत सुहागिनों के लिए बहुत खास होता है जोतिश चारे बताते हैं कि हर साल कार्थिक मास के क्रिशन पक्ष की चतुर्थी तिथी को करवा चौत वरत रखा जाता है इस दिन विवाहित महिलाएं भगवान शिव माता पारवती और कार्थिके के साथ भगवान गणीश की पूजा करती हैं सुहागिन महिलाएं इस वरत को चंद्रदर्शन और अर्ग देने के बाद पारन करती हैं करवा चौत का वरत कठीन वरतों में से एक माना जाता है इसे बिना अन्व जल ग्रहन किये सूरे उदे से चंद्रदर्शन तक किया जाता है जोतिश चेरे के अनुसार करवा चौत को कर करक चतुर्थी भी कहा जाता है करक या फिर करवा मिट्टी का वो पात्र होता है जिससे चंद्रमा को अर्ग दिया जाता है पूजन में करवा बहुत महत्वपुरन होता है मानेता है कि इस वरत के प्रभाव से पती को लंबी आयू की प्राप्ती होती है और वेवाहिक इसके बाद सनानादी करके लाल रंग के वस्तरधारन करें, पूजा घर की साफ सफाई करके घी का दीपक जलाएं, इसके बाद हाथ जोड़कर करवा माता भगवान शिव पारवती और गणेश जी को नमन करके करवा चौथ वरत का संकल पलें। दोस्तों, जिन घरों में सरगी गरहन करने का विधान हैं, वो महिलाएं सरगी जरूर खाएं। करवा चौथ के वरत में सरगी विशेश महत्वर रखती है, ये एक तरह की रसम होती है, इसमें सास अपनी बहु को सुहाग का सामान, फल, ड्राइफ रूट्स और मिठाई देकर सुखी वेवाहिक जीवन जीने का आशिरवाद प्रदान करती है, परंपरा के अनुसार सरगी में रखेवे अंजनों को ग्रहन करके ही इस वरत का शुभरंब किया जाता है, यदि किसी महिला की सास ना हो तो ये रसम उसकी जठानी आफिर बहन भी कर सकती है, सरगी की ठाली सुखे मेवे, नारियल पानी, फल, मिठाई, सोला शिंगार की वस्तुएं जैसे चूडी, बिंदी, कुम-कुम, महंदी, काजल, पायल, बिछिया, महावर, सिंदूर, गजरा, लाल साडी, कंगी, मांग्टी का आदी होना चाहिए, जहां आप करवाचौत की पूजा करना च साफ करके चौकी लगाने से पहले उस्थान को हल्दी से लेप लें, फिर रॉली और हल्दी से स्वास्तिक बनाएं, उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा में चौकी की स्थापना करें, चौकी पर गंगा जल छिड़क कर साफ लाल या पीले रंग का कपड़ा बिछाएं, इस पर करवा माता की प्रतिमा रख लें, साथ ही भगवान शिव पारवती, गनेश जी और भगवान कार्तिके की प्रतिमा रखकर इनका पूजन करें, करवा चौत के दिन करवा का बड़ा महत्व होता है, आप मिट्टी से बने करवा का उप्योग करें तो अच्छा है, सिक्का भी रखें और इसका मुखदिये से ढख दें शाम के समय शुब मुहरत में पूजा का आरंव करें अत्य शुब मुहरत में कलश स्थापना करके जल पात्र से तीन बार राच्मन करें और चौकी पर दीप प्रजवलित करें धूप अगर बत्ती लगाएं इसके बाद प पर कलश की स्थापना करें मिट्टी या तांबे के कलश में शुद जल भरें इसमें गंगा जल मिलाएं और कलश पर हल्दी कुमकुम लगाकर इसके मुख पर लाल कलावा बांदें अब दो लॉंग दो सुपारी एक हल्दी की गांट अक्षत दो इलाइची और एक सिक्के क को सीधे हाथ में लेकर कलश में डालें यदि इन में से कुछ सा मगरी आपको नहीं मिल पाई हो तो आप शुद जल में सिर्फ सिक्का और चावल डाल कर भी कलश स्थापित कर सकते हैं इसके बाद आम के पत्तों को हल्दी कुमकुम लगाकर इस कलश के मुख पर रखें अब की घर में बने पकवान मिष्ठान भोग रूप में चड़ाएं पूजा संपन होते ही करवा चौथ व्रत कथा अन्य व्रती महिलाओं और परिवार के सदस्यों को सुनाएं अंत में माता करवा माता गौरी और भगवान शिव की आरती करें सभी देवों को नमन करके अपने पती और संतान की लंबी आयू के लिए प्राथना करें आये इसी के साथ अब हम करवा चौथ की कथा भी जान लेते हैं ओम शिरी गणेशाए नमहा एक साहुकार के साथ लड़के और एक लड़की थी एक बार कार्तिक मास की क्रिशन पक्ष की चतुर्थी तिठी को सिठानी सही तो उसकी सातों बहुएं और उसकी बेटी ने भी करवा चौथ का वरत रखा रातरी के समय जब साहुकार के सभी लड़के भोजन करने बैठे तो उन्होंने अपनी बहन से भी भोजन करने को कहा इस पर बहन ने कहा भाई अभी चांद नहीं निकलने पर ही उसे अर्ग दे कर मैं आज भोजन करूंगी साहुकार के बेटे अपनी बहन से बहुत प्रेम करते थे उन्हें अपनी बहन का भूग से व्याकुल चहरा देख बेहत दुख हुआ साहुकार के बेटे नगर के बाहर चले गए और वहां एक पेड़ पर चड़कर अगनी जला दी घर वाप दे कर भोजन कर लो ननत की बात सुनकर भावियों ने कहा बहन अभी चांद नहीं निकला है तुम्हारे भाई धोके से अगनी चला कर उसके प्रकाश को चांद के रूप में तुम्हें दिखा रहे हैं साहुकार की बेटी अपनी भावियों की बात को अंसुनी करते हुए भ गनेश जी की अप्रसंता के कारण उस लड़की का पती बिमार पढ़ गया और घर में बचा हुआ सारा धन उसकी बिमारी में लग गया। साहुकार की बेटी को जब अपने किये हुए दोशों का पता लगा तो उसे बहुत पश्चाताब हुआ। उसने गनेश जी से शमा प्राथना की और फिर से विधिविधान पुर्वक चतुर्थी का वरत शुरू कर दिया। उसने उपस्तित सभी लोगों का श्रधा अनुसार आदर किया और तंदू प्रांत उनसे आशिरवाद ग्रहन किया। इस प्रकार उस लड़की के श्रधा भक्ती को देखकर एक दंत भगवान गनेश जी उस पर प्रसन हो गए और उसके पती को जीवंदान प्रदान किया। उसे सभी प्रकार के रोगों से मुक्त करके धन संपत्ति और व्यभव से युक्त कर दिया। अब दोस्तों पूजा के बाद रात में चांद के निकलने की प्रतिक्षा रहेगी, करवा चौथ पर चांद रात आठ बचकर पंद्रा मिनिट पर निकलेगा, इस समय पर महिलाएं चंदर्मा की पूजा करेंगी और अर्ग देंगी, उसके बाद पारन करेंगी, करवा चौथ पर अर्ग देने की विधी क्या है, आईए जान लेते हैं, चंदर्मा के निकलने के बाद एक लोटे में जल भर कर रख लें, फिर उसमें सफेद फूल, कच्चा दूद और अक्षित डाल दें, फिर चंदर्मा को देखकर अर्ग दें, अर्ग के बाद चंदर्देव को प्र पिला कर वरत का पारन कराते हैं, इससे वरत पून हो जाता है, दोस्तों करवा चौथ पर कपड़े बाजार से नए खरीदें या फिर पुराने पहने, क्या करवा चौथ पर पुरानी ड्रेस पहन सकते हैं, और जानिए करवा चौथ पर पती अपनी बीवी को ऐसा क्या उप पहने, आपको बता दे कि एक सुहागी निस्तरी के लिए उसका पुराना शादी का जोड़ा बहुत महत्वर रखता है, खासकर करवा चौथ में पुराने शादी के जोड़े का होना बहुती शुब और मंगलकारी माना गया है, ऐसा माना जाता है कि अगर पुराना शादी क जोड़ा हो तो करवा चौथ में चार चांद लग जाते हैं, और पती को ऐसा नजारा देखकर खूब सुरत प्यार भरा पुराना वक्त नज़र आता है, वहीं आप करवा चौथ पर नए वस्तर पहन कर भी इस वरत को पूरा कर सकते हैं, और ऐसा करना शास्तरों में गलत न ही माना गया है, अगर आप अपने मन के अनुसार वस्तर पहनते हैं, तो बाजार से खरीद कर नया वस्तर पहन सकते हैं, लेकिन करवा चौथ में शादी का जोड़ा होना या फिर शादी की चुनरी का होना सबसे एहम माना गया है, दोस्तों अब ये भी जान लेते हैं कि खा करवा चौथ खुशी का त्योहार मनाया जाता है ऐसे में धारधार चीजें चाकू, छूरी, कैंची आदी बिलकुल भी ना खरीदें ऐसा करने पर पती पतनी में जगड़े आदी हो सकते हैं। अगर ये तिलिया तूटी हुई है तो आप इने इस्तेमाल ना करें और दूसरी बाजार से खरीद लें। क्या आप जानते हैं कि अगर आप अपनी राशी के अनुसार शिंगार करेंगे तो करवा महरानी की कृपा आप पर होगी। पर सिल्वर या लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से कभी इनके पती के प्यार में कमी नहीं आती। मिथुन राशी की महिलाओं को सबसे पहले तो ये जानना चाहिए कि इनकी राशी का स्वामी बुद्ध है। तो इस राशी की महिलाओं को करवा चौत पर हरे रंग की साड़ी सूट या लेंगा पहन कर इसी रंग की चुड़ियां पहन कर पूजा करनी चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से वरत का दोगुना फल मिल सकता है। नमबर चार करक करक राशी के स्वामी जंदर्मा हैं तो इस राशी की महिलाओं को लाल सफेद रंग की साड़ी जैसे लाल में सफेद बॉर्डर या सफेद साड़ी में लाल बॉर्डर की साड़ी के साथ रंग बिरंगी चुड़ियां पहनना आपके लिए शुब रहेगा नमबर पांच सिंग राशी अगर आपकी राशी सिंग है तो इस राशी के स्वामी सूरे देव हैं तो इस राशी की महिलाओं को लाल नरंगी या फिर औरंज गुलाबी और गोल्डन रंग के कपड़े पहन कर पूजा करनी चाहिए ऐसा करने से आपको करवा माता का वर्दान भी मिल सकता है नमबर छे कन्या राशी अगर आपकी राशी कन्या है तो इस राशी का स्वामी बुद्ध है तो इस राशी की महिलाओं को करवा चौथ पर लाल हरा या गोल्डन रंग की साड़ी सूट या लहंगा पहन कर पूजा करनी चाहिए ऐसा करने से इन महिलाओं को पूजा का शुब फल मिल सकता है नमबर साथ तुला राशी अगर आपकी राशी तुला है तो आपकी राशी का स्वामी शुक्र है तो इस राशी की महिलाओं को करवा चौथ पर लाल सिलवर या गोल्डन रंग के कपड़े वचूडिया पहन कर पूजा करनी चाहिए ऐसा क करने से इन्हें पूजा का शुब फल तुरंत प्राप्त हो सकता है नमबर आठ व्रिष्टिक राशी इस राशी का स्वामी मंगल है इसलिए इस राशी की महिलाओं को करवा चौथ पर लाल महरून या गोल्डन रंग के कपड़े पहन कर करवा चौथ की पूजा करनी चाहि ये ऐसा करना इन महिलाओं के दामपते जीवन में शुब फल प्रदान कर सकता है नमबर दस मकर राशी अगर आपकी राशी मकर है तो इस राशी का स्वामी शनी है तो इस राशी की महिलाओं को करवा चौथ पर नीले रंग के कपड़े पहन कर पूजा करनी चाहिए ऐसा कर नमबर ग्यारा कुम्भ राशी अगर आपकी राशी कुम्भ है तो इस राशी का स्वामी भी शनी है तो इन राशी की महिलाओं को करवा चौथ पर नीले या फिर सिलवर रंग के कपड़े और जूलरी पहन कर पूजा करनी चाहिए ऐसा करने से इन्हें पूजा का शुब फ पढ़े पहनना शुब रहेगा इसके साथ ही गोल्डन कलर की चूडियां पहनना भी आपके लिए शुब रहेगा दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर पती अपनी बीवी को ऐसा क्या उपहार दे जिससे दांपते जीवन सुख में रहे और धन की देवी माता लक्षमी सद जैव आपसे प्रसंद रहे तो चलिए ये भी जान लेते हैं दोस्तों नमबर एक सोना चांदी तांबा पीथल नमबर दो मेकप का समान नमबर तीन हीरा मोती नमबर चार कोई नई खूबसूरत सी ड्रेस नमबर पांच आप उन्हें आनलाइन शॉपिंग क्रेडिट धन आदी भी दे सकते हैं नमबर छे फूल सरवशेष्ट उपहार के तौर पर माना जाता है ऐसे में आप उन्हें फूलों में गुलाब का फूल दे सकते हैं इसके आगे शास्तरों में कहा गया है कि हीरा मोती सोना चांदी सब कुछ पीछे हैं और इसे प्यार का प्रतीक भ भंधित तो दोस्तों नमबर एक करवा चौथ के लिए किस रंग का वस्तर पहनना शुब रहेगा तो दोस्तों सुहागिन महिलाओं को इस बात का धियान रखना चाहिए कि लाल रंग का कपड़ा करवा चौथ के लिए किसी वरदान से कम नहीं है लाल रंग का कपड़ा अपनी पतनी को उपहार देना चाता है तो ये चीज़ कभी न दें जैसे धार-धार चीज़ें जूते चपल और सफेद कपड़ा आदी इन चीज़ों को उपहार के तो पर गलती से भी ना दें पती अगर करवाचोथ के दिन लाल रंग का कपड़ा या कोई भी लाल वस्तू उपहार में दे तो अती उत्तमा न जाता है दोस्तो नमबर तीन खास करवाचोथ के दिन सुहागिन महिलाएं अपनी ये चीज़ें कभी किसी गैर महिला को ना दें मांग का सिंदूर गले का मंगल सूतरे दुलहन का जोड़ा या कोई भी मेकप का समान कभी शेयर गलती से अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके रिष्टों पर नेगटिव इफेक्ट पड़ सकते हैं इसके लिए हो जाएं सतर्क दोस्तो नमबर चार करवाचोथ पर उपहार के तौर पर अपनी मां को कोई भी वस्तर वश्य दें ऐसा करने से मां का आशिरवाद प्राप्त होता है द खास करवाचोथ पर लहसुन प्याज का इस्तेमाल कभी मत करना क्योंकि ये थाली पूजा में इस्तेमाल की जाती है और भगवान को भोग लगाया जाता है आपको बता दे कि धार्मी का नुष्ठान वरत आदी मौके पर भोजन में लहसुन प्याज का इस्तेमाल कभी नही किया जाता लहसुन प्याज को मास की श्रेणी में रखा गया है खास करवा चौथ पर मास मदीरा का सेवन करना भी कठोर पाप के बराबर माना जाता है करवा चौथ पर ना ही लहसुन प्याज का खाना बनाना चाहिए और ना ही मास का सेवन करना चाहिए वही करवा चौथ का व्रत पूरा होने पर खाने की थाली सजा कर उपहार के साथ सास या ननत को दे दें ऐसा करने से व्रत सफल हो जाता है तो प्यारे दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे आपका बहुत बहुत धन्यावाद